शरीर के अनचाहे बालों को हटाने के लिए हम लोग वैक्सिंग करते हैं, थ्रेडिंग करते हैं और जिससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा रेड हो जाती है, सेंसिटिव हो जाती है और हेयर ग्रोथ भी बड़ी जल्दी हो जाती है। और साथ ही ये सभी प्रोसेस बहुत ज़्यादा पेनफुल होती हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपने फेशियल हेयर को रिमूव करने के लिए, बॉडी हेयर को रिमूव करने के लिए एक पेनलेस तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो कि इतना इफेक्टिव है कि एक ही बार में आपके सभी अनवांटेड हेयर को जड़ों से निकाल देगा और आपको बिल्कुल हेयर फ्री, स्मूथ और सुंदर सी स्किन देगा। तो इस रेमेडी को एंड तक देखिएगा, बड़ी ही इफेक्टिव रेमेडी बता रही हूं मैं आपको। सबसे पहले हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है टमाटर का। टमाटर के रस में पिगमेंटेशन को कम करने वाले न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो कि हमारे स्किन पर पड़े काले दाग धब्बों को कम करता है। जब भी हम लोग वैक्सिंग करते हैं, हमारे हेयर तो रिमूव हो जाते हैं, लेकिन हमारी स्किन सेंसिटिव भी हो जाती है और वैक्सिंग करने से हमें कई बार स्किन पे ब्लैकनेस भी आ जाती है, यानी कि कहीं कहीं पे काले काले निशान रह जाते हैं। लेकिन टमाटर का रस पिगमेंटेशन को दूर करने के लिए सबसे बेस्ट है। चाहे आप अपने फेशियल हेयर को रिमूव कर रहे हो या फिर बॉडी हेयर को रिमूव कर रहे हो, बड़ी ही आसानी से और बहुत ही इफेक्टिवली ये आपकी अनवांटेड हेयर को रिमूव करेगा। तो हम यहाँ पर एक छोटे से टमाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके टॉप को रिमूव करने के बाद मैं इसे इस तरीके से बारीक बारीक टुकड़ों में अब काट रही हूँ। इस टमाटर का हमें इस्तेमाल करना है अपने बालों को जड़ों से निकालने के लिए। अब आखिर हम लोग जो वैक्सिंग थ्रेडिंग कराते हैं उससे हमारी स्किन सेंसिटिव क्यों हो जाती है? क्योंकि हमारे स्किन पे से कोई चीज बहुत तेजी से जब खींची जाती है तो हमारे बालों को निकालने के साथ साथ हमारी स्किन पे भी रेडनेस क्रिएट कर जाती है। कई सारे लोगों की तो स्किन इतनी ज्यादा सेंसिटिव हो जाती है, इतनी ज्यादा सेंसिटाइज हो जाती है कि उन्हें स्किन पे red red tiny tiny bumps हो जाते हैं, जो कि देखने में बड़े खराब लगते हैं। तो अगर आप भी एक पेनलेस तरीका ढूंढ रहे हैं अनवांटेड हेयर को रिमूव करने का, तो ये वीडियो आपके लिए है। मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, मैं आपको रिजल्ट के साथ दिखाऊंगी अनवांटेड हेयर को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो टमाटर को बारीक टुकड़ों में काटने के बाद मैं इसे डाल रही हूं ब्लेंडर में और इसका चिकना सा हमें पेस्ट बनाकर तैयार करना है। मैश करा हुआ टमाटो यूज करना है, मतलब तुरंत टमाटर को काटें और फिर हमें इसे मैश करना है। रखे हुए कटे हुए टमाटर का प्रयोग बिल्कुल मत करिए, क्योंकि जब भी टमाटो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो इसके जो न्यूट्रिशंस होते हैं ना, न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो सब खराब होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए तुरंत ताजे टमाटर को काटें, छोटे से टमाटर को लें और फिर आप इसे ब्लेंड कर लें। लगभग दो से तीन चम्मच भरकर हमारा यहाँ पे फ्रेश टमाटो पल्प यूज करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये टमाटो पल्प हम यूज करेंगे अपने अनचाहे बालों को हटाने के लिए। इस रेमेडी को आप अपने अंडर आर्म्स पर भी अप्लाई कर सकते हैं। हमारे अंडर आर्म्स की स्किन भी बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है और वैक्सिंग करने की वजह से रेडनेस बड़ी जल्दी आती है और रेडनेस भी आ जाती है और साथ ही हमारे स्किन पर काले काले निशान पड़ जाते हैं। तो टैनिंग को रिमूव करने के लिए, कालेपन को हटाने के लिए, मैल और गंदगी को रिमूव करने के लिए, बालों के साथ साथ गंदगी को हटाने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल करने वाली हूँ कॉफी पाउडर का। तो तीन चम्मच टमाटो प्यूरी में अब मैं डालने वाली हूँ एक बड़ी चम्मच भरकर कॉफी पाउडर। कॉफी हमारे स्किन पे से टैनिंग को रिमूव करने के लिए सबसे बेस्ट मानी जाती है। टैन रिमूवल के लिए, कालेपन को हटाने के लिए, गंदगी और मैल को रिमूव करने के लिए और डेड स्किन सेल्स की लेयर को रिमूव करने के लिए कॉफी पाउडर सबसे बेस्ट होता है।
क्या होता है ना, जब हम अपने बालों को हटाते हैं तब केवल हमारे बाल हटते हैं, लेकिन ये जो रेमेडी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये आपके डेड स्किन सेल्स की लेयर को भी रिमूव करेगी, जिससे आपकी स्किन में नेचुरल शाइन आएगी, आपकी स्किन अंदर से चमकने लगेगी, ग्लो आएगा और ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट भी आपको मिलेगा। और क्योंकि ये जो रेसिपी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये एक पेनलेस तरीका है बालों से छुटकारा पाने के लिए, तो आपको एजिंग के साइंस भी नहीं दिखेंगे, यानी कि आपकी जो एजिंग के साइंस होंगे ना, फाइन लाइंस, रिंकल्स, वो भी आपसे दूर हो जाएँगे। अक्सर जो हम लोग थ्रेडिंग करते हैं, वैक्सिंग करते हैं, ऐसे में हमारी स्किन खिंचाती है और जब स्किन खिंचाती है तो ऐसे मॉइस्चर लॉस होता है और एजिंग के साइंस भी सबसे पहले आते हैं। तो मेरे बताए तरीके से अपने अनवांटेड हेयर से आप छुटकारा पा सकते हैं। क्या करना है आपको, ये देखिए, अपने बालों के डायरेक्शन में आपको इस रेमेडी को अप्लाई करना है, इस पेस्ट को अप्लाई करना है और 20 मिनट के लिए सूखने देना है। 20 मिनट बाद आप इसे अपोजिट डायरेक्शन में रब करते हुए निकालें, यह आपके सारे अनचाहे बालों को भी जड़ों से रिमूव कर देगी। मेरी बात पर यकीन नहीं है तो एक बार ट्राई देना तो बनता है। अगर आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर करें। मैं अपने चैनल के ऊपर काफी सारे नए नए और इन्फॉर्मेटिव।